जस्ट ब्रेकआउट हो रहा है। काफ़ी अच्छा सेटअप हमको डे टाइम फ्रेम के अंदर बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़ में मिला है। जब हम लोग डे टाइम फ्रेम पर देखेंगे, बहुत बड़ी वॉल्यूम के साथ एक कैंडल फॉर्म हुई थी हमारी इस दिन फिफ्टीन ऑफ नवंबर 2022। सो यहाँ पर देखिए प्राइस बहुत देर तक, बहुत दिन तक इसने कंसोलिडेट किया था। ये एक प्योर रेजिस्टेंस एरिया हम इसको बोल सकते हैं, मतलब एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पॉइंट। ये यहाँ से फिर प्राइस अप साइड की तरफ गया, फिर नीचे गिर गया, फिर यहाँ से गया अगेन नीचे की तरफ गिर गया। जब एक सेटअप के ऊपर हम लोग डिस्कशन करते हैं कि वो सेटअप कौन सा है जिसके ऊपर हम लोग ट्रेड कर सकते हैं या हम खुद जिसके ऊपर ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, तो हमारा सिंपल से एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि कोई भी एक ऐसा सेटअप फाइंड कर लेना जो कि एक रेजिस्टेंस हो, जो कि एक सपोर्ट हो। हमें सिर्फ यही चाहिए, इससे ज़्यादा और कुछ चाहिए ही नहीं। जैसे भी हो, किसी भी टेक्निक का यूज़ करो, टेक्निक का यूज़ नहीं भी करो तो नेचुरल नंबर्स के अकॉर्डिंग कुछ भी करो, बस हमको इस तरह का एक रेजिस्टेंस ला करके दे दो आप, हम उससे ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। या इस तरह का सपोर्ट आप ला करके दे दो तो उसे हम एग्जीक्यूशन कर देंगे अपना। मेथड्स कई सारे आते हैं, हम वॉल्यूम्स वाली कैंडल ले लेते हैं, हम Falling Rose पैटर्न ले सकते हैं, हम लोज ले सकते हैं, हाईएस्ट हाई ले सकते हैं। कितनी सारे टेक्निक्स वी आर एल के ऊपर हमने आपसे काफ़ी डिस्कशन किया है, एक्स वी आर एल के ऊपर वो टेक्निक्स हो सकती हैं, एम टी फोर के ऊपर हमने डिस्कशन किया है वो टेक्निक्स हो सकती हैं। लेकिन सभी टेक्निक्स का काम यही होगा कि हमको एक एग्जैक्ट रिवर्सल पॉइंट्स ला करके दे दे, एग्जैक्ट रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट एरिया। आज भी देखोगे आप, हालांकि हमने इस हैवी वॉल्यूम का यूज़ किया, लेकिन इस हैवी वॉल्यूम का यूज़ हमने कहाँ पर पहुँचने के लिए किया है कि क्या इस वॉल्यूम या प्राइस के थ्रू हम लोग एक सपोर्ट या रेजिस्टेंस तक पहुँच सकते हैं या नहीं। तो देख रहे हैं हम आगे चल करके कि असल बात प्राइस ने उसी जगह पर जिसको कि हम बार बार रेजिस्टेंस बोल रहे हैं, आज मार्केट ने वहाँ पर सपोर्ट लिया। ये देखिए रेजिस्टेंस, प्राइस सीधे ऊपर चला गया और वापस से देखिए उसी जगह पर आकर के रुका है। हुआ ना, इसके अंदर एक गैप डाउन हुआ तो प्राइस सीधे नीचे गिर गया था। अब हमें नेक्स्ट इसके अंदर एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होती हुई दिखाई देनी चाहिए और यही पॉसिबिलिटीज़ है कि इसके अंदर आज एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी। जस्ट बिकॉज ऑफ इसके अंदर हमने 380 क्वांटिटीज़ को बाई कर रखा है 1989.30 पर और इसका जो प्रॉफिट चला है 3000। हालांकि क्वांटिटीज़ हम और भी बढ़ा सकते थे, बट मैनेजमेंट क्योंकि स्टॉप लॉस थोड़ा सा बढ़ा रहा था, जिस वजह से क्वांटिटीज़ को फिर हमने कम कर दिया। तो ये तो एक रेजिस्टेंस एरिया हो गया जहाँ पर हमने इस बड़ी वाली कैंडल का, इस बड़ी वाली वॉल्यूम का यूज़ किया। इसके अलावा देखिए इस बड़ी वाली कैंडल के पास से जब आप प्राइस को रीड करने की कोशिश करोगे तो देखिए क्या हो रहा है कि यहाँ पर प्राइस हमारा इस कैंडल को ब्रेक करके अप साइड की तरफ चला गया, उसको ब्रेक किया और यहाँ से फिर ये अप साइड की तरफ चला गया। एक चीज़ देखिए, जब प्राइस हमारा ऊपर की दिशा में मूव कर रहा था तो इसने कितने रेजिस्टेंसेस फॉर्म किए थे। जब हमें ये देखना हो कि रेजिस्टेंस कितने फॉर्म किए तो यहाँ पर फिर हमें मार्किंग की मदद लेनी पड़ती है ये देखने के लिए कि प्राइस की पोजीशनिंग क्या है। हालांकि ट्रेड हमारा 1994 या 1998 के पास से ही एग्जीक्यूट हुआ है, बट फिर भी प्राइस की पोजीशनिंग क्या है, वो एक्चुअल गिर कहाँ से रहा है।
तो एक तो रेजिस्टेंस पॉइंट्स हम इसको ले सकते हैं या ये वाले, और इसके बाद से फिर हमारे रेजिस्टेंस पॉइंट जो बन रहे हैं वो ये वाले एरियाज बन रहे हैं। ओके, एंड इसके बाद में फिर प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया, सो ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट बन रहा है। इसी तरह से अपसाइड की तरफ रेजिस्टेंस बनते चले जा रहे हैं। तो प्राइस ने क्या किया कि सबसे पहला प्राइस ने इतना बड़ा जो मूव दिखाया इस बड़ी वाली कैंडल के फॉर्म हो जाने के बाद में, ये सबसे पहला रेजिस्टेंस था जिसको कि मार्केट ने ब्रेक किया था। अप में जाते हुए फिर यहाँ से देखिए इसने सपोर्ट लिया और प्राइस हमारा सीधे ऊपर की तरफ चला गया। तो मतलब जब मार्केट ने गैप डाउन किया है तो डायरेक्ट इसने 2073 को ब्रेक कर दिया नीचे की तरफ। वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हुए। सेकेंड डे भी मार्केट ने नीचे की दिशा में आने का मूवमेंट दिखाया, बट इस वाले सपोर्ट पर आकर के इसके अंदर बाइंग्स स्टार्ट हो गई एंड वॉल्यूम्स फिर से कम हो गई। तो कुल मिलाकर के हम देख सकते हैं ना कि प्राइस हमारा एक सपोर्ट पर है, वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं और प्राइस नीचे आ रहा है, तो क्या ये डाइवर्जन है? अब चलते हैं हम सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर, क्योंकि हमें मालूम है कि इसके अंदर हमें बाइंग करनी है, ग्रीन कैंडल ही फॉर्म हो सकती है। तो कल के लिए हमने एक कैंडल इसके एक इंपॉर्टेंट एक मास्टर कैंडल निकाली। क्यों? क्योंकि प्राइस जब अप से डाउन साइड की तरफ गिर रहा था, यहाँ से देखिए नीचे की दिशा में आया और यहाँ से फिर ये ऊपर चला गया। फिर पूरे दिन देखिए इसका लो सेफ रहा। आज हमने क्या किया, इस रेड वाली कैंडल का जस्ट हाई मार्क कर लिया एंड लो मार्क कर लिया, और हमारी डे टाइम फ्रेम की मार्किंग तो है ही, और प्रीवियस डे का ट्रेडिंग सेशन का हमको एक इंपॉर्टेंट कैंडल मिल गई। अब इस इंपॉर्टेंट कैंडल के पास में मार्केट कर क्या रही है, देखिए ट्रेड एग्जीक्यूशन ऐसा तो हो नहीं जाएगा कि जैसे मार्केट ऊपर निकल रही सीधे हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। यहाँ से आप अपनी रीडिंग से स्टार्ट करो। जब प्राइस हमारा इस जोन में आया, क्योंकि बहुत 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 ज़्यादा बाइंग प्रेशर का जोन है, यहाँ पर आप देख रहे हो ना किस स्पीड से प्राइस ने अपसाइड का मूवमेंट दिखाया, एक तरह का ये ऑर्डर ब्लॉक बन जाता है। यहाँ पर आते ही देखिए इसके अंदर बाइंग से स्टार्ट हो गई, वॉल्यूम के साथ प्राइस अप साइड की तरफ चला गया। जब जब प्राइस आपका इस जोन में आएगा ना, इसके अंदर आप देखोगे कि वॉल्यूम्स इंक्रीज होंगे, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं और पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा रहेगी कि प्राइस अपने इस सपोर्ट को नीचे की तरफ ब्रेक नहीं कर पाएगा। स्टॉक फॉर ट्रेड टुमारो की सीरीज में हमने देखिए कितने सारे वीडियोस अपलोड किए हुए हैं। आई होप कि समझ में आओगा। प्रीवियस जो इंपॉर्टेंट कैंडल थी प्रीवियस डे की, हमने इसको मार्क कर लिया। प्राइस में यहाँ से एक बाइंग प्रेशर आया और प्राइस इसके ऊपर में ही पूरे दिन ट्रेवल करता रहा। और आज भी जो हमको मार्केट मिली है, हमको सबसे पहले 1979.65 डे टाइम फ्रेम का इंपॉर्टेंट लेवल और कल का जो ऑर्डर ब्लॉक था हमारा ये वाला, यहाँ से फिर प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया और ये भी मेरा सपोर्ट एरिया है। तो कुल मिलाकर के प्राइस इन सपोर्ट्स पर सपोर्ट ले रही है। कल हमने कहा था ना कि प्राइस अगर सपोर्ट को ब्रेक करेगा, अगर उसको सपोर्ट को ब्रेक करना होगा, नीचे की दिशा में जाना होगा, तो वो सपोर्ट को ब्रेक करेगा और रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करेगा। ऊपर जाना है तो रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा और सपोर्ट को प्रोटेक्ट करेगा। सेम चीज़ यहाँ पर देखिए हो रही है। प्राइस को अगर ऊपर की दिशा में जाना है तो वो अपने सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट कर रहा है। फिर से देखिए एक नया रेजिस्टेंस ये बना, ब्रेकआउट, अगेन देखिए वहीं पर आकर के प्राइस ने सपोर्ट लिया, प्राइस यहाँ से सीधे अपसाइड की तरफ। तो मे बी चांस है प्राइस इस वाले हाई को, इस वाले हाई को ब्रेक करके ये अप साइड का मूवमेंट आपको थोड़ी देर में मे बी चांस है बालकृष्णा इंडस्ट्रीज दिखा देगा। अब बात कर लेते हैं इसके एंट्री एंड स्टॉप लॉसेस की। सो इसके लिए चलते हैं सीधे ऑर्डर बुक में। ऑर्डर बुक में आप देख सकते हो जो एंट्री हमने इसके अंदर ली है अपनी 1989.30, ये एंट्री का पॉइंट है। सो यहाँ पर एक पेस्टिंग कर लेते हैं 1989, और जो स्टॉप लॉस लगाया है वो 1979.65 का, ये हमारा स्टॉप लॉस और ये डे टाइम फ्रेम का लेवल कर देते हैं delete. So entry and stop loss, stop loss के लिए हमने कोशिश की है कि कल के लो के नीचे स्टॉप लॉस चला जाए और आज जहाँ से रिजेक्शन हमको मिला उसके नीचे। सो एक हेल्दी स्टॉप लॉस ये है। एंड टारगेट के लिए हम कोशिश करेंगे कि ये वाले जो हमारे स्विंग्स हैं इनको ब्रेक करके मार्केट कल की हमारी 9:30 की कैंडल के हाई तक जस्ट रेजिस्ट होने के लिए जाए। अगर ऐसा होता है तो 2025 का हमारा बहुत एक हेल्दी टारगेट लेवल होगा। इसको मार्केट जैसे ही टच करेगी हम यहाँ से बाहर निकल जाएंगे, लेकिन अवेयर रहने के जो पॉइंट्स होंगे वो ये वाले भी हो सकते हैं मेरे। मे भी हो सकता है कि प्राइस इस रेंज से टकराए और टकरा जाने के बाद में फिर ये सीधे नीचे की दिशा में मूव। तो कोशिश करेंगे 2020 या फिर 2025 के पास में हम यहाँ से एग्जिट करने की, लेकिन जब तक प्राइस 2020 तक नहीं पहुँच रहा है तब तक हम इसके अंदर वेट ही करेंगे, सिर्फ और सिर्फ वेट करेंगे। सो थैंक्स। कोई बड़ी मूवमेंट होती है या कुछ एक्शन हम इसके अंदर लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। ओवरऑल जो इस वक्त का अपना प्रॉफिट चल रहा है 3895 का हमारा प्रॉफिट चल रहा है। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, three eight, three eight three, three eight one nine का।
काफ़ी बार आप लोगों ने सुना होगा फिबोनाची। फिबोनाची का यूज़ तरह तरह से लोग करते हैं, कई सारी टेक्निक्स होती हैं, हाइज लोस, मॉर्निंग की 9:15 की कैंडल। बहुत लोअर टाइम फ्रेम पर फिबोनाची का यूज़ नहीं करना चाहिए, on a higher time frame पर ही आप फिबोनाची का यूज़ करो। उसके ऊपर रिट्रेसमेंट के कुछ कैलकुलेशंस होती हैं जो बहुत परफेक्ट होती हैं। हम बिगिनर लेवल पर नहीं जाएंगे, फिबोनाची को आपको समझना है तो गिनती नहीं है, इतने वीडियोज़ YouTube पर हैं। तो फिबोनाची को अगर आपको ए बी सी डीज़ की सीखनी तो आप वहाँ पर जाकर के वीडियोस, किसी का भी वीडियो प्ले करके आप देख सकते हैं। एक जो कॉमन चीज़ होती है जिसका कोई प्रैक्टिकल मार्केट में हम लोग यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा फालतू की चीज़ें नहीं कि ये zero point two, two point three, six point three, ये सब कुछ नहीं। जैसे इसके अंदर देखिए आप फिबोनाची को जब हम ड्रॉ करें तो 1 2 3, 3 कैलकुलेशंस, 4 तक कैलकुलेशंस मिल जाएंगी और 6.8 आपका 3 टाइम आएगा। देखिए जैसे 1 2 3 और ये 4 और six, six point eight, six one eight, six one eight, ये 3 बार आया, six one eight, six one eight, six one eight, three times आ गया और नीचे 3 2 6। ये इनकी अपनी कैलकुलेशंस होती है जो कि फिबोनाची के अंदर आपको देखने को मिलेगी। सिंपली देखिए करना है क्या, कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो, कोई भी ट्रेड, एक सिंपल सी चीज़ हम बताते हैं वो बस इसके अंदर आप लगा दीजिए। ए टू जेड कोई भी स्टॉक उठा लो, मॉर्निंग में उसके अंदर स्विंग लगते ही हैं या इस तरह के। बालकृष्णा के अंदर हम आपको एग्जांपल देंगे लाइव मार्केट में। अभी देखिए कुछ नहीं करके हम सिर्फ एक काम करते हैं। चलिए ये हमारे कुछ स्विंग्स हैं, जैसे 9:30 की कैंडल बनी है और ये आपका मॉर्निंग की कैंडल है। मॉर्निंग में जो हमारे स्विंग्स लगे हैं हम हाई से लेकर के एक लो लगा लेते हैं। मॉर्निंग का जो सबसे पहला स्विंग बनेगा, जैसे कि यहाँ पर देखिए ये हमारा सबसे पहला स्विंग है। ये स्विंग पॉइंट हमारे लिए होता है एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया। प्राइस अगर इस वाले लेवल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलता है ना, तो फिबोनाची के अकॉर्डिंग ये आपको अपना एक टारगेट पॉइंट दे देगा, एक टारगेट एरिया देगा कि यहाँ से लेकर के जो प्राइस की मूवमेंट है ये मे बी चांस है कि यहाँ तक हो सकती है।
याद होगा शुरुआत में मॉर्निंग में हम आपको कुछ एक टारगेट पॉइंट्स बता रहे थे, वो टारगेट हमने बोले थे आपको कि इस जगह तक में भी चांस है कि प्राइस आकर के थोड़ा सा रुके, कोशिश करे कि यहाँ पर रुक जाएगा। यही एक रीज़न था इसके पीछे का। अब यहाँ से अगर प्राइस ब्रेकआउट होकर के अप साइड की तरफ गया तो चांसेस इसमें भी हमको हाई लग रहे हैं कि फिर प्राइस यहाँ से आपका अप साइड की तरफ चला जाए 2025। ये फिबोनाची का एक बहुत यूनिक यूज़ है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर डीप में जा करके आप बहुत हार्ड टाइप कुछ ऐसा कुछ नहीं, आप सिंपली कोई भी स्टॉक उठा लो। ये तो चलिए बालकृष्णा को हम ट्रेड कर रहे हैं, यहाँ से रैंडमली कोई भी स्टॉक आप पिक कर लो, हिंडाल्को है, हिंडाल्को को उठा लीजिए। मॉर्निंग में इसका जो भी स्विंग लगा होगा ना, जो सबसे पहला स्विंग लगा होगा, जैसे ये आपकी 9:15 की कैंडल, और ये आप प्राइस में क्या होगा, जब ये स्विंग ब्रेक होगा आपका, ये वाला स्विंग ब्रेक होगा, तो इसके बाद में जो नेक्स्ट सपोर्ट एरियाज आपके निकल के आएंगे ना, वो ये वाले होते हैं। आप एक काम कर सकते हो, यहाँ से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो इस जगह से यहाँ के लिए नेक्स्ट टारगेट लेवल्स के। ये कुछ रिट्रेसमेंट्स के जोन होते हैं। हम अभी तक जितना समझ पाए हैं कि प्राइस जब तक इस वाले जोन में रहता है ना, ये साइडवे ही रहता है। इसे अगर एक ट्रेंडिंग मूव दिखाना है तो प्राइस को अपना सपोर्ट ब्रेक करके और नीचे की तरफ आना होगा, और सेकंड वाला जो एरिया six one eight, one point six one eight को क्रॉस कर देने के बाद में नेक्स्ट 2 पॉइंट मतलब 618 यहाँ तक प्राइस के मूवमेंट्स की उम्मीद रहती है, एक्सपेक्टेशंस होती है। बहुत बार होता है कि प्राइस हाफ दूरी तय करके ही अप साइड की तरफ घूम जाए, या अगर डाउन साइड की तरफ हम जा रहे हैं तो फिर ये यहाँ से ऐसे नीचे चला जाए। क्योंकि लास्ट वीडियो में भी हमने आपको बताया था, पूरी दुनिया ये देख रही है। अगर ऑपरेटर को बैठा तो उसको मालूम है ना कि किसी ने यहाँ से ट्रेड किया और यहाँ पर अपना टारगेट बुक करेगा, तो बहुत बार वो कोशिश करेगा कि आधी दूर तक जाए, यहाँ से आपका स्टॉप लॉस हिट करे और वापस से नीचे की तरफ ऐसे गिर जाए, उसके बाद में टारगेट दे देगा। तो इस केस में स्टॉप लॉस से बचना भी होगा, स्टॉप लॉस वाइंड भी करना होगा, टारगेट भी लगाना होगा, एंट्री भी लगाना होगा। फिबोनाची का एक बहुत अच्छा, बहुत बहुत बेहतरीन जो इसका यूज़ हमें आज तक समझ में आया है ना, सिर्फ आप मॉर्निंग के फर्स्ट स्विंग को मार्क कर लो और जैसे ही प्राइस 433.351, 433.35 के नीचे ट्रैवल करने आ रहा है ना, आप इसके अंदर trade execute. Next target area आपका ये होगा, यहाँ तक देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा चांस है कि यहाँ तक टारगेट आपको मिल ही। कई बार हम दूसरी टेक्निक का यूज़ करते हैं कि प्राइस में 50% क्वांटिटीज हम बीच में ही बुक कर लेते हैं और बाकी की क्वांटिटी का आगे तक वेट करते हैं। तो ये कुछ मूवमेंट्स हैं, जब आप डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करोगे ना, आपको बहुत अच्छी तरह से समझ पाएंगे। अब देखिए जैसे निफ्टी आईसीआईसीआई बैंक, ये मॉर्निंग की कैंडल फॉर्म हो गई, अभी तक प्राइस निकला ही नहीं, अभी तक यहाँ से निकला ही नहीं। तो जब तक प्राइस आपका इस रेंज के बीच में, जब तक इस रेंज के बीच में ना, ये साइड में ही पड़ा रहेगा, कोई मूव इसके अंदर नहीं। इसके बाद में इंडिगो है, फर्स्ट स्विंग को आप कैलकुलेट करो, बस सिर्फ फर्स्ट स्विंग को यहाँ से लेकर के यहाँ तक। हमने क्या बताया कि प्राइस में फर्स्ट स्विंग के अकॉर्डिंग 234 ये वाला, जैसे ही प्राइस इस लेवल के नीचे निकलेगा फर्स्ट टारगेट और ये आपका सेकंड टारगेट। आप देख लीजिएगा इंडिगो अभी तक यहाँ पर पहुंचा नहीं, बट मार्केट क्लोज होते होते, मार्केट क्लोज होते होते आपको ये यहाँ तक दिख जाएगा कि जिस स्पीड से नीचे की तरफ आए, कुछ क्लाइमैक्स वॉल्यूम्स अगर यहाँ पर बड़ी वॉल्यूम नहीं आई होगी, नहीं बड़ी वॉल्यूम्स आई हैं, तो देखिए ये कैंडल मेरी सिग्निफिकेंट बन गई, ये इंपॉर्टेंट कैंडल बन गई, है ना। इसके नीचे अगर मार्केट निकला तो मे बी चांस है आपका 1968 के नीचे तक चले। इसके अकॉर्डिंग हम क्या कर सकते हैं, मॉर्निंग का जो फर्स्ट स्विंग लग रहा है उस जगह पर हम अपनी कैलकुलेशन करेंगे फिबोनाची से, टारगेट पॉइंट्स निकालेंगे, स्टॉप लॉस निकालेंगे और ट्रेड एग्जीक्यूट। तो हमारा कौन सा ट्रेड 8000 के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है बालकृष्णा इंडस्ट्रीज में, ठीक है। तो प्राइस नीचे की तरफ आया ही है अप साइड में इंडिगो। जैसे ही प्राइस अपना स्विंग ब्रेक किया, देखिए इसके अंदर मूव कितना बड़ा हुआ। सिर्फ आपसे बात करते करते यहाँ पर शायद अभी चार या चार साढ़े चार हज़ार का प्रॉफिट चल रहा था, अचानक से इंक्रीज होकर के 8000 हो गया। तो वेट करेंगे वहाँ तक का। इसका यूज़ करो आप। आप देख लीजिएगा ये जो भी छोटी छोटी चीज़ें बताते हैं ना, आप, आप कहीं पर भी पढ़ाई करने जाओ, किसी को फीस दो कुछ दो ना, आपको कोई बताएगा ही नहीं, कोई नहीं समझाएगा ये सारी चीज़ें। कहने को होता है प्रोफेशनल कोर्स के नाम पे पता नहीं क्या क्या पढ़ाते हैं, क्या क्या चीज़ें पढ़ाई जाती है, लेकिन जब प्रैक्टिकल मार्केट में आओ ना तो ना तो आपको कोई इंडिकेटर काम करेगा, ना वहाँ कोई पैटर्न काम करेगा। Price-Action भी आप बहुत बार देखोगे कि कहीं ना कहीं फेल होता है। तो उस Price-Action को स्ट्रांग बनाने के लिए भी वॉल्यूम का यूज़ करो, प्योर Price-Action पर आओ। इंडिकेटर्स को जितनी जल्दी हो सके, ऐसा नहीं है कि इंडिकेटर्स ख़राब होते हैं, लेकिन हमारे अकॉर्डिंग वो बहुत लैगिंग होते हैं, बहुत बार वो आपका स्टॉप लॉस ले लेते हैं। इस वक्त काफ़ी अच्छे अपने प्रॉफिट्स इंक्रीज हुए, 9000 के अराउंड हम चले हैं, 10000 के ऊपर हम पहुंचेंगे तो देखेंगे कि यहाँ पर हमें वेट करना है। बेसिकली हम वेट ही करेंगे, प्रॉपर हमारा 2025 या 2020 तक कम से कम प्राइस पहुँच जाए तब तक। जब तक प्राइस, जब तक हम प्रॉफिट बुक नहीं करें तब तक चलिए कुछ एक चीज़ें हम आपको फिबोनाची के बारे में बताते हैं। देखिए फिबोनाची के जो टूल्स होते हैं प्राइजेस में क्या है, एक होता है कॉन्टिन्यूएशंस, एक रिवर्सल्स, अप डाउन, इसके बाद में अप। फिबोनाची का जो एक यूज़ है वो ये बोलता है कि प्राइस में यहाँ से हम लोग एक लाइन पहले तो ड्रॉ करते हैं। देखिए ये कुछ कॉन्टिन्यूएशंस होते हैं ना कि प्राइस हमारा अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है। अब जब कोई प्राइस हमारा अप ट्रेंड में है तो उसके अंदर मूविंग्स हमें अगर करनी है तो यहाँ से उठा लीजिए आप सीधे फिबोनाची को, या तो रिट्रेसमेंट या ट्रेंड बेस्ड, ट्रेंड बेस्ड को ले लो आप। तो प्राइस अगर अप साइड में जा रहा है, अप ट्रेंड कर रहा है, तो डाउन से अप में आप मारो एक, और इसके बाद में इसको जहाँ से शुरुआत की थी वहाँ ला करके छोड़ दो। इसमें कुछ गोल्डन, कुछ इसके पॉइंट्स होते हैं। ये गोल्डन पॉइंट्स कौन से होते हैं, 0.5 या 0. यहाँ तक प्राइस आपका रिट्रेस करने के बाद में फिर से प्राइस अप ट्रेंड में जाता है और इस वाले स्विंग को ब्रेक किया जाता है और नेक्स्ट टारगेट आपको ऑलरेडी हमने बता ही दिए हैं। अच्छा, यहाँ पर जब प्राइस आ जाइए तो जनरल है ना कि यहाँ तक आएगा यहाँ से ऊपर चला जाएगा, लेकिन कन्फर्मेशंस क्या होती हैं, कई बार आप देखोगे कि प्राइस यहाँ तक आया और फिर से नीचे की तरफ गिर गया। तो ब्रेकआउट होने से पहले ही अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हम कैसे करेंगे। अभी लास्ट वीडियो ही हमने अपलोड किया, उसमें देखिए ब्रेकआउट करने से पहले प्राइस कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सिम्टम्स हमें दिखाने लगता है, कुछ Price-Action वैसे बंद नहीं लगेंगे, प्राइस अपने सपोर्ट को प्रोटेक्ट करने लगा इन लोअर टाइम फ्रेम।
वो सपोर्ट को प्रोटेक्ट करेगा एंड रेजिस्टेंस को ब्रेक करने लगता है। यही कुछ पॉइंट्स होते हैं कि इस जगह पर आपको ऑब्जर्व करने पड़ते हैं। ऐसा नहीं है कि आंख बंद करके जैसे ही प्राइस हमारा 0.5 पर आया हमने ट्रेड इतना एग्जीक्यूट कर दिया। अब आज वाले में देखिए प्राइस को क्या हमने इस वाले लेवल से ट्रेड किया? नहीं, प्राइस को जो हमने ट्रेड किया वो अंदर, जब प्राइस हमारा रेंज के अंदर था तब हमने इसके अंदर अपनी कंफर्मेशंस ली एंड उसके बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट किया और प्राइस अपना रेजिस्टेंस को ब्रेक कर गया। क्योंकि अगर उसको जाना होता ना तो वो कल के लो के नीचे जा करके हमारे स्टॉप लॉस ले लेता, बट ऐसा तो उसने किया नहीं एंड लोस के पास से वो सपोर्ट लेने लगा। पहली चीज़ देखिए, इसको बहुत ज़्यादा घुमाते नहीं हैं। तो प्राइस में क्या हुआ, एक तो अप ट्रेंड हो गया, दूसरा इसी जगह पर हम लोग क्या करते हैं, अब इस केस में क्या करेंगे, लो लो के बाद में एक हाई लगा देते हैं। यहाँ पर भी जो प्राइस की रिट्रेसमेंट्स के जोन होते हैं, जो एक गोल्डन पॉइंट बोले जाते हैं, वो 0.5 या 0.6 ये पॉइंट होता है कि प्राइस में अगर रिट्रेसमेंट होना है तो प्राइस नीचे गिरते गिरते एक रिट्रेसमेंट दिखाएगा, 0.5 या 0.6 तक पहुंचेगा और यहाँ से फिर ये नीचे की दिशा में गिर जाएगा। कोई भी आप स्टॉक उठा लो वहाँ से इसको देख सकते हो। अब जैसे बालकृष्णा, बालकृष्णा में हमने जिसका जस्ट अपोजिट यूज़ किया है। इस तरह से यूज़ करने का मतलब कोई भी अगर एक बिगनर ट्रेडर यूज़ करेगा तो वो ऐसे यूज़ करेगा, उसको ये नहीं मालूम है कि प्राइस हमारा सपोर्ट पर है या रेजिस्टेंस पर है। इसको समझने के लिए देखिए आप ऐसे समझिए कि हमें तो मालूम है प्राइस हमारा डाउन ट्रेंड में है तो उसने डाउन की मूव से रिट्रेसमेंट को ले लिया, लेकिन अगर यही डाउन मूव प्राइस इसी जगह पर एक सपोर्ट पर आकर के रुका हुआ है, अब क्या करेंगे हम? हमें तो मालूम है कि ये सपोर्ट पॉइंट है डे टाइम फ्रेम का और वो इतनी जल्दी ब्रेक नहीं होगा। तो बेशक प्राइस यहाँ पर डाउन ट्रेंड हमको दिखा रहा था, पर इस जगह पर इसका एक डे टाइम फ्रेम का सपोर्ट एरिया है। यहाँ से प्राइस जैसे ही ऊपर की तरफ जाएगा, डाउन ट्रेंड में होने के बावजूद भी हम रिट्रेसमेंट जो इसके अंदर ड्रॉ करेंगे वो अप ट्रेंड का होगा। बालकृष्णा के अंदर आप देखोगे कि इसका ट्रेंड डाउन पर था, पर हमने इसके अंदर जो रिट्रेसमेंट ड्रॉ किया है वो अप का है, क्योंकि प्राइस हमारे एक सपोर्ट पर है एंड सपोर्ट पर आने के बाद में मॉर्निंग में ही इसने एक स्विंग लगा दिया। अभी दोनों एग्जांपल हम आपको दिखाएंगे। बालकृष्णा तो हम देख ही रहे हैं। अब डे टाइम फ्रेम पर कल का हाई हमने जैसे बोला था आपसे, कल के हाइस को चलिए हम लोग मार्क क्यों मार्क कर रहे हैं, क्योंकि वो जो बड़ी वाली अपनी कैंडल थी, ये वाली कैंडल, ये इसका सपोर्ट पॉइंट है ना यहाँ पर, तो ये इसका एक्चुअल सपोर्ट एरिया है। अब जब आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जाओगे, प्राइस ने क्या किया, इसी जगह से, ये जो बड़ी वाली लाइन आप देख रहे हो ब्लैक वाली, इसी जगह से सपोर्ट लिया। तो प्राइस ने क्या किया, यहीं पर इसने एक स्विंग लगा दिया, लो एंड लो के बाद में एक स्विंग लगा दिया। प्राइस हमारा डाउन ट्रेंड में है। अब इसमें क्या करना चाहिए, रूल्स के अकॉर्डिंग तो हमें हाई लो एंड हाई को ड्रॉ करना होगा ना, तो यहाँ पर हमारा लेवल निकल आएगा। बट हमने यहाँ पर क्या किया है, क्योंकि ये सपोर्ट पर यहाँ से अप साइड का मूव हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पर जस्ट अपोजिट किया, एक लो हाई एंड यहाँ पर देखिए ये रेजिस्टेंस पॉइंट बन गया। एंड यहाँ पर आप देखोगे कि ये वाली जो जोन है, यहाँ पर सही से शायद दिख नहीं रहा होगा, 0.5 और 0.6, ये कुछ रिट्रेसमेंट्स के जोन है। सो उस जगह तक रिट्रेसमेंट एंड इसके बाद में फिर प्राइस आपका अप ट्रेंड में, अप साइड में। और नेक्स्ट टारगेट एरिया है, अभी तो मूव अच्छा हो रहा है टेन थाउजेंड, चलिए टेन थाउजेंड हम पहुंच चुके हैं, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। Ten thousand, ten thousand, ten thousand के अराउंड चल रहा है। ओके, अब देखिए आयशर मोटर है, इसके अंदर क्या करेंगे, अप ट्रेंड में है, एक हम ले लेंगे अपना लो हाई एंड लो। अब यहाँ पर 0.6 ये है 0.5 और सेकंड है हमारा 0.6। देखिए रिट्रेसमेंट का एक पूरा एरिया हमको मिल गया। हमें क्या करना होगा कि जब प्राइस हमारे रिट्रेसमेंट जोन के पास में पहुंच जाने के बाद में, यहाँ पर पहुंच जाने के बाद में आपको अपनी कंफर्मेशंस देने लगे बाइंग के, कि यहाँ से फिर प्राइस अपने सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट कर रहा है, रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है, अगेन यहाँ पर सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर रहा है और रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है। आप ट्रेड मार दो, ये जो रेजिस्टेंस एरिया है बहुत ज़्यादा चांस होगा कि प्राइस इस वाले रेजिस्टेंस को ब्रेक करके नेक्स्ट टारगेट लेवल तक पहुँच जाए। ये कुछ सिम्टम्स होते हैं, कुछ टूल्स होते हैं जो लगातार, ये कुछ टूल्स होते हैं। देखिए हम कोई जनरली बहुत ज़्यादा इंडिकेटर्स का या टूल्स का बहुत यूज़ करते हैं क्योंकि प्राइस एंड वॉल्यूम इनफ है। अंबुजा सीमेंट है, अंबुजा सीमेंट के अंदर क्या हुआ है, अप ट्रेंड। अप ट्रेंड में क्या करेंगे, एक लो एक हाई और यहाँ पर अपना लो लगा देंगे। अब यहाँ पर देखिए 0.6 ये है और 0.5, 0.5, 0.6 ये बन गए आपके गोल्डन लेवल्स। ये रिट्रेसमेंट्स के जोन है। प्राइस में अगर रिट्रेसमेंट होनी है तो बहुत हद तक प्राइस इसी जगह पर आकर के रिट्रेसमेंट करके ऊपर निकल जाएगा। चार्ट्स में यूज़ करो इसका, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आप ट्रेड्स में यूज़ करो इसका, आप देख लीजिएगा बहुत अच्छी तरह से ये आपकी हेल्प कर देंगे। और इसके बाद में ये बालकृष्ण इंडस्ट्रीज आ गई अपना। तो इसके अंदर क्या किया था हमने, हाई लगा था, हाई एंड यहाँ पर क्या है, एक जस्ट हमारा ये लो पॉइंट जहाँ से शुरू किया था वहीं पर आप रख दीजिए, तो ये अपना एक जोन बन गया। और यहाँ पर जो रिट्रेसमेंट बना वो आपको 0.5 और 0.6, सो सिंपल हो जाता है। मतलब इसे ये एक चीज़ पता चल जाती है कि प्राइस में जो रिट्रेसमेंट हो सकता है वो किस जगह तक हो सकता है। अब हमें मालूम है कि ये पॉइंट इसका 0.5 और 0.6 का है। यहाँ पर अगर प्राइस पहुँच जाने के बाद में आपके सपोर्ट को फिर से ब्रेक करने लग जाए, फिर से सपोर्ट को ब्रेक करे, फिर से सपोर्ट को ब्रेक करे, तो चांसेस है ना कि प्राइस आपका इस वाले स्विंग को भी ब्रेक कर सकता है। हम उससे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट पहले कर सकते हैं, जिससे स्टॉप लॉस कम आएगा, एंट्री जल्दी हो जाएगी और टारगेट बड़ा मिलेगा। इसका यूज़ करो आप। अभी जो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया है इसको देखो, एनालाइज करो, चार्ट खोलो, पढ़ो, समझने की कोशिश करो। इस चैनल पर हम आपको ट्रेड करने के लिए एक स्टॉक दे देते हैं, उस स्टॉक को निकालो, उस स्टॉक को पढ़ने की कोशिश करो, क्यों उसके अंदर हम लोग बाइंग करने की कोशिश कर रहे हैं, क्यों सेल कर रहे हैं, अगर होगा तो वो कहाँ से होगा। जो लेवल हम दे रहे हैं वो तो ठीक है, उसको तो अगले दिन के लिए आप अपने पास रखो ही, लेकिन अपनी तरफ से भी सोचो ना और कहाँ कहाँ से हम इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करो। लेकिन ये एक्सपेरिमेंट करने के चक्कर में अपनी जो स्टडी है आपकी वो ना बेकार हो जाए। एक्सपेरिमेंट इन द सेंस कि खुद भी प्रयास करो, कोशिश करो कि कैसे हम लोग लेवल्स को ड्रॉ कर सकते हैं, है ना। सो अभी 10,000, ये 1070 पर ही रुका, उसको रिफ्रेश कर लेते हैं। 10,000, 9,400 पर आ गया। चलिए सो वेट करते हैं, निकलते हैं तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। 217.90 का प्राइस चल रहा है हमारा एंड आर आर हमको कितना मिला है आज के दिन में, इस वक्त वन टू थ्री चल रहा है, जबकि वन टू फोर तक हमें वेट करना था। कोई बात नहीं, मार्केट का मूव थोड़ा सा सुस्त टाइप का था और जो अपना एक्चुअल टारगेट था मे बी शायद प्राइस वहाँ तक पहुँचा है और उसके आगे मूवमेंट मुश्किल लग रही है, क्योंकि वॉल्यूम्स देखिए बिल्कुल ड्राई होगी, बहुत कम कम वॉल्यूम्स आ रही हैं, वन थाउजेंड और वन थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड की वॉल्यूम्स आ रही हैं। चलिए अब एग्जिट मारते हैं यहाँ से, ऑर्डर बुक में स्टॉप लॉस कर देते हैं cancel, position book, square of N S C, place order. लीजिए सारी क्वान्टिटीज़ निकल गई। कितना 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 प्रॉफिट बना है आज का, रिफ्रेश कर लेते हैं। इलेवन थाउजेंड के अराउंड है, ten thousand nine hundred, ten thousand nine hundred, ठीक है। चलिए सो पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। ओके, आज का ट्रेड हम लोग यहाँ पर ख़त्म करते हैं। एंड जितने स्टॉक्स पर हमने दिए थे ट्रेड करने के लिए, सभी स्टॉक्स ने अच्छा परफॉर्म किया है। टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हो। शाम को कल ट्रेड करने के लिए कुछ स्टॉक्स हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, सो वो भी आप लोगों तक पहुँच जाएंगे। थैंक्स। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। आई होप कि कल हम लोग वापस फिर से मिलेंगे।